यूट्यूब के सभी दर्शकों का स्वागत है हमारे YouTube channel the Brilliant Academy Unique Education में। मेरा नाम है विजय कुमार और हम पढ़ने जा रहे हैं आज हमारा SPOKEN ENGLISH का फर्स्ट लेसन। हम इसको एक ऐसे तरीके से पढ़ने जा रहे हैं जिसमें हमारा मेन फोकस रहेगा कि कैसे हिंदी मीडियम जो बच्चे हैं वो ENGLISH सीख भी सकते हैं, ना केवल पढ़ना लिखना बल्कि साथ साथ बोलना भी। SPOKEN ENGLISH अर्थात अंग्रेजी बोलना सीखने के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है practice. Without practice no one can learn spoken English. And the real fact is this that speaking comes only by speaking. मतलब बोलना बोलने से ही आएगा। अगर किसी को बोलना सीखना है तो उसके लिए उस व्यक्ति को डेली कम से कम आधे से एक घंटा SPOKEN ENGLISH की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इसके अलावा उसको एक्सेस करना पड़ेगा कई सारे ऐसे मटेरियल्स हैं जो ENGLISH लैंग्वेज से जुड़े हुए हो, जैसे कि अंग्रेजी में समाचार। इसके अलावा और भी कई चीज़ें हैं, जैसे टीवी पे न्यूज़ आती है तो न्यूज़ किस प्रकार की होनी चाहिए, न्यूज़ होनी चाहिए ENGLISH में, बुक्स पढ़े और साथ साथ इन सारी चीज़ों की प्रैक्टिस भी हो, क्योंकि अगर प्रैक्टिस नहीं होगी तो जो पढ़ा हुआ है उसको अपन डेली लाइफ में ला नहीं पाएंगे, और सीखना तभी होगा जब अपन इसको डेली लाइफ में ला पाएँ। सभी जानते हैं कि आज हमारी मातृभाषा है जो हिंदी, उसको सीखने के लिए हमें कहीं से कोचिंग लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी, कोई मटेरियल पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बल्कि जो हिंदी लैंग्वेज है that is in our environment. But when we talk about English language we are not able to speak a bit. Why? What is the reason behind this? The reason behind this is that we are not able to create such an environment. हमारे पास ऐसा एनवायरनमेंट नहीं है जहाँ चारों ओर अंग्रेजी बोली जाती हो। तो ज़रूरी चीज़ है एनवायरनमेंट क्रिएट करना, एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट अपन क्रिएट कैसे करेंगे जब हमारे पास पास जो हमारे आसपास जो मटेरियल है वो इंग्लिश में हो। आपके आसपास के लोग अगर अंग्रेज़ी नहीं बोल पाते हैं, that is not a big deal, कोई बात नहीं, but we will have to practice it. Okay, तो आज हम शुरुआत करेंगे। जो सबसे पहले रहेगा, हम पढ़ेंगे कि SPOKEN ENGLISH के हिसाब से इंग्लिश को कैसे पढ़ा जाए। देखो, ग्रामेटिकल वे में मेरे दूसरे वीडियोज़ हैं जिनके मैं, अंदर मैंने अलग-अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ाए हैं और उसको टेंस के अकॉर्डिंग भी पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे अपन टेंस के अकॉर्डिंग पढ़ने नहीं जा रहे हैं। यहाँ जो हमारा फोकस रहेगा वो रहेगा स्पोकन के हिसाब से इंग्लिश को पढ़ें। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं अपन एकदम स्टार्टिंग से। इंग्लिश जो है उसको अगर अपन स्पोकन वे में देखें तो इंग्लिश में अपन दो ही चीज़ें पढ़ने लायक समझते हैं। एक तो हुई है अपनी एक्शन और दूसरी नो एक्शन। एक तो एक्शन, दूसरी नो एक्शन। एक्शन में क्या आ जाता है और नो एक्शन में क्या आ जाता है? देखो, खाना पीना, उठना बैठना, सोना, जाना आना, ये सब जो चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें अपने आती है एक्शन के अंदर। ठीक है, और इसके अलावा जितनी भी चीज़ें हैं, राम श्याम मोहन काम, घर दुकान गाड़ी, या किसी प्रकार की विशेषता हो, सुंदरता हो, मतलब दो चीज़ें हो गई, वर्ब नॉन वर्ब, और इसी के हिसाब से अपन को इंग्लिश पढ़नी है। तो आई होप ये समझ में आ गया होगा। देखो, इसके बाद में हम बात करते हैं, एक चीज़ समझ ली अपन ने कि भाई एक्शन, एक्शन क्या है? एक्शन मीन्स वर्ब। एक्शन क्या है? एक वर्ब, जो क्रिया है वही क्या हुआ? एक्शन हुआ। ठीक है, और एक्शन को छोड़ के, वर्ब को छोड़ के जो सारी चीज़ें हैं दैट इज नॉन एक्शन। इसमें नाउन आ सकती है, इसमें प्रोनाउन आ जाएगा, एडजेक्टिव आ जाएंगे, एडवर्ब आ जाएगी, और भी बहुत सारी चीज़ें आ जाएगी इसके अंदर। ये समझ में आ जाती है अपने को बात। आगे चलते हैं अपन। <clears throat> सेंटेंस फ्रेम करने के हिसाब से अगर देखें तो कोई भी एक नॉर्मल सा जो सेंटेंस है जो अपने को बनाना हो तो उसके लिए अपने को तीन चीज़ें ध्यान रखनी, मेन रूप से तीन चीज़ें बेसिकली अपने को ध्यान रखनी पड़ेगी। ये कौन-कौन सी तीन चीज़ें हैं? इसमें नंबर एक, सब्जेक्ट, नंबर दो टाइम वर्ड एंड नंबर तीन एक्शन। सब्जेक्ट जो है वो आ गया अपने नो एक्शन के अंदर। सब्जेक्ट किसके अंदर आ गया? नो एक्शन के अंदर। सेंटेंस दो चीज़ों से बनेगा, एक्शन प्लस नो एक्शन। ठीक है, एक्शन के लिए अलग से लिख दिया अपन ने, और उसी एक्शन को, उसी एक्शन का जो टाइम इंडिकेट करेगा, जो टाइम बताएगा, वो हो जाएगा अपने टाइम वर्ड। अब टाइम वर्ड क्या होता है ज़रा सोचते हैं अपन, एक नॉर्मल सी बात सोचते हैं। टाइम वर्ड क्या हुआ? आपने अंग्रेजी में हेल्पिंग वर्ब्स पढ़ी है, अलग-अलग प्रकार की हेल्पिंग वर्ब्स, ऑक्सिलरी वर्ब्स पढ़ी है, आपने पढ़ा होगा IS, ARE, AM, ये आपने पढ़े हैं। इसके अलावा आपने क्या पढ़ा है और वॉज, वर, ये भी पढ़ा है आपने। ठीक है, ऐसे ही हैज़, हैव भी आपने पढ़ा है। तो is, are, am, was, were, has, have, had, ये सारे जो वर्ड हैं, these all words are counted in time words. इनका कैटेगराइजेशन क्या हुआ? टाइम वर्ड। पर इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है कि जो सेंटेंस के अंदर एक्शन हो रहा है उसका टाइम शो करना, पोजीशन शो करना, उसकी स्टेट शो करना। ठीक है, एक सिंपल सी बात है, अपन मैंने कहा सेंटेंस तीन चीज़ों से बनेगा, subject, time word and action. Subject में मानो मैं एक सब्जेक्ट ले लेता हूँ, नॉर्मल सा एक सब्जेक्ट ले लेता हूँ, एक इजी सब्जेक्ट ले लेता हूँ, जैसे जो अपना सबसे ज़्यादा चलता है सब्जेक्ट राम ले लेता हूँ। ये आ गया आपके राम। ठीक है, टाइम वर्ड और एक्शन की बात कर लेता हूँ। एक्शन में सपोज करो मैंने ले लिया सिंग, ये हो गई एक्शन ही तो है, वर्ब है। ठीक है, इसके साथ में मैं जो टाइम वर्ड यूज करूँगा, ठीक है, नंबर एक चीज़ वो वेरी करना चाहिए किसको, राम को। टाइम वर्ड जो भी अपन यूज करेंगे वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा। Time word should always be in the number of the subject. मतलब अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो अपने को जो टाइम वर्ड यूज करना है वो सिंगुलर यूज करना है। ठीक है, सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो अपने को टाइम वर्ड कौन सा यूज करना है, प्लूरल टाइम वर्ड यूज करना है। यहाँ सब्जेक्ट है राम, राम के राम कैसा नंबर माना जाता है, इसका क्या नंबर है? सिंगुलर नंबर है, ये एक वचन है। तो इसके साथ जो टाइम वर्ड आएगा या दूसरी लैंग्वेज में कहें, दूसरी अपनी जो नॉर्मल भाषा में कहें तो जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो सिंगुलर आएगी, और सिंगुलर क्या है? वो इज़ है या फिर वॉज है। अब इज टाइम कौन सा शो करेगा? इज टाइम शो करेगा प्रेजेंट का, मतलब बात अभी चल रही है, काम अभी चल रहा है। वॉज किसको शो करेगा? वॉज शो करेगा पास्ट को, मतलब काम हो गया है। तो अगर अपन देखें तो ये बन गया अपने सब्जेक्ट हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा भाई? सब्जेक्ट तो हो जाएगा राम, जो कि क्या है? नो एक्शन। टाइम वर्ड में मैंने यूज़ कर लिया, सपोज मैं प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ, इज, और अब उसके अकॉर्डिंग ही एक्शन अपने को यूज करनी है। एक्शन मैंने ली थी सिंग। अब एक्शन के अलग-अलग फॉर्म होते हैं, जैसे इज के साथ जो एक्शन का फॉर्म आएगा वो आईएनजी फॉर्म आएगा, जहाँ तक बात अपने एक्टिव वॉइस में हो। इसका एक्सेप्शन क्या हो जाएगा? पैसिव वॉइस, इज के साथ थर्ड फॉर्म आएगी उसमें। मैंने लिखा राम इज और सिंग और आईएनजी जोड़ के मैंने क्या बना दिया? राम इज सिंगिंग. इससे अपने को दो चीज़ें समझ में आती है, वो चीज़ें ये है, नंबर एक चीज़ कि सेंटेंस दो चीज़ों से मिलके बनेगा, एक्शन और नो एक्शन से। ठीक है, एक्शन में आ गया Ram, sorry no no action में आ गया राम, और इज और सिंगिंग ये किस में आ गया? आपके एक्शन में आ गया। आई होप आपको यहाँ तक बात समझ में आ गई होगी। इंग्लिश को अगर स्पोकन के अकॉर्डिंग पढ़ना है तो अपने को इसी वे में चलना पड़ेगा, इसी डायरेक्शन में चलना पड़ेगा। This is the easiest way to learn spoken English. सबसे आसान तरीका है SPOKEN ENGLISH सीखने का ये। इसमें अपने को सेंटेंस फ्रेमिंग भी आएगी, और ये जो, ये जो एप्लीकेशन है इस तरह की, ये जो मैंने बताई है आपको, ये अब बहुत इंपॉर्टेंट है हिंदी मीडियम बच्चों के लिए जो इंग्लिश सीख रहे हैं। ठीक है, तो हिंदी से इंग्लिश ये वो तरीका है। ठीक है, अब हम सबसे पहले आज के इस टॉपिक में जो बात करने वाले हैं, हम सेंटेंस बनाना सीखेंगे और SPOKEN ENGLISH सीखेंगे, और सिर्फ तीन अपने को इसमें टाइम वर्ड काम में लेने हैं। सिर्फ तीन टाइम वर्ड की ही बात करेंगे अपन आज के लिए। तो इनमें एक रहेगा अपने इज़, दूसरा रहेगा आर और तीसरा रहेगा एम। बात समझ में आ रही है? अपने को इस जो लेक्चर के अंदर है तीन टाइम वर्ड से ही सेंटेंस फ्रेम करने हैं और तीन को ही रिसाइट करना है इनको जो सेंटेंस बनेंगे, ताकि हम अपने जो ये अपनी टंग है इसमें फ्लुएंसी आना बहुत ज़रूरी है। ये फ्लेक्सिबल जितनी होगी उतना अपन आसानी से बोल पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा प्रोनाउंसिएशन का भी विशेष ध्यान रखना है अपने को। बहुत सारी चीज़ें जैसे ये एक्शन है, ये जो S C T I O N action, action, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है? एक्शन, और ये नो एक्शन, ठीक है। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट, INGLISH, इस तरीके से अपने को प्रोनाउंसिएशन का भी ध्यान देना है। चलिए आगे बात करते हैं अपन। अपने पास आ गया सब्जेक्ट, आ गया टाइम वर्ड, आ गया एक्शन आ गया। हम बात करते हैं अब कि ये जो IS/ARE/AM जो आज अपन टाइम वर्ड सीखने वाले हैं, ये इन टाइम वर्ड से जो अपन सेंटेंस बनाना सीखेंगे और बोलना सीखेंगे, इनको अलग-अलग कहाँ-कहाँ काम में लिया जाता है वो अपन पता कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले बात आती है इज की। तो इज का मैंने आपको बताया ये सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में काम आएगा। किस तरह के सब्जेक्ट के साथ काम आएगा? केवल सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। आर जो है वो प्लूरल सब्जेक्ट के साथ काम आएगा। किसके साथ? प्लूरल, ठीक है। देखिए कई लोगों को ये कंफ्यूजन होता है। देखो ही सी इट, ये बहुत इजी है, इनमें किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं होगा, किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, क्योंकि ही सी इट और किसी पर्टिकुलर व्यक्ति का नाम हो, प्रॉपर नाउन हो, तो अपन जानते हैं कि वो, अ, सिंगुलर है, ठीक है। तो उनके साथ अपने को इज यूज करना है। कैसे आएगा? He is, she is, it is, Ram is, Shyam is. समझ गए? ये इज आएगा सिंगुलर के साथ, ठीक है। वैसे अगर अपन आर की बात करते हैं, आर की अगर अपन बात करेंगे तो आर अपने को मिल जाएगा प्लूरल के लिए। अब प्लूरल के अंदर देखो एक यू आता है। यू ऐसा सब्जेक्ट है जिसका अगर अपन मीनिंग, अ, सोचें तो ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों होता है। यू सिंगुलर एंड प्लूरल दोनों होता है। मैं किसी को कहता हूँ, जैसे दस जने बैठे हैं, उनमें से किसी एक को पॉइंट आउट करके मैं कहता हूँ यू, तुम, तो सिंगुलर। और अगर मैं कहूँ कि वो दस के दस है, उन सबको मैं कहूँ यू, तो वो प्लूरल। इसका मतलब हुआ कि यू सिंगुलर और प्लूरल दोनों रूप में काम में आ सकता है। बट लेकिन इन INGLISH ग्रामर We always consider you as a plural subject. हम इसको कैसा मानते हैं? हमेशा प्लूरल ही मानते हैं। और क्योंकि हम इसको प्लूरल मानते हैं तो इसके साथ जो टाइम वर्ड आएगा, इसके साथ जो टाइम वर्ड आएगा वो हमेशा वो टाइम वर्ड प्लूरल ही आएगा। और IS/ARE/AM में जो टाइम वर्ड प्लूरल के लिए आता है वो क्या है? आर है। वी और दे में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। इसके बाद में बात आती है एम की। एम फिक्स है भाई, ये आई के साथ ही आता है, I am fix है, ठीक है, इसमें किसी प्रकार की कोई डाउट नहीं है, ठीक है। याद रखिए, INGLISH जब हम पढ़ रहे होते हैं तब अपने को सिंगुलर और प्लूरल दोनों प्रकार के सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए। सिंगुलर सब्जेक्ट में क्या-क्या आता है, हमेशा जो आता है, जो कॉमनली आता है वो देख लेते हैं। ही, सी, इट और नेम, ये आ जाता है सिंगुलर में। प्लूरल में क्या आता है? वी, यू, दे, ये किसमें आते हैं? प्लूरल में। And more than one name, एक नाम से ज़्यादा जो नाम होंगे, दो नाम आ जाते हैं, तीन वो लोगों के नाम आ जाते हैं, तो वो प्लूरल में काउंट किए जाएंगे, ठीक है। वो अलग सर्कमस्टांसेस होगी। ये सिंगुलर, ये प्लूरल। अब बारी आती है आई की, ठीक है। आई का देखो प्रेजेंट जो टाइम के लिए जब आई के साथ अपन को कोई टाइम वर्ड वगैरह यूज़ करनी है, वहाँ वहाँ तो आई को प्लूरल माना जाता है। पास्ट के अंदर, पास्ट के अंदर इसको सिंगुलर माना जाता है। क्यों? देखो प्रेजेंट में आती है IS/ARE और AM, तो आई का तो देखो इसमें तो फिक्स हो गया, आई के साथ एम आ गया। Do does की बात करें तो आई के साथ डू आ जाता है, ठीक है। हैज have की बात करें तो आई के साथ हैव आ जाता है। क्लियर है? तो प्रेजेंट में तो यही आते हैं, प्रेजेंट में IS/ARE/AM आते हैं, do does आते हैं, हैज have आते हैं। क्लियर है? तो उनमें आई के साथ एम, आई के साथ डू और आई के साथ हैव। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि प्रेजेंट टेंस, प्रेजेंट टाइम की जब बात चलेगी तो उसमें आई एक क्या होगा? प्लूरल सब्जेक्ट होगा, ठीक है। और जब हम पास्ट में चलेंगे, पास्ट में क्या आता है? पास्ट में आता है अपने वॉज, वर और हेड आता है। तो हेड में तो कोई दिक्कत है नहीं। और वॉज के साथ क्या आता है? मतलब आई के साथ वॉज आता है या वर आता है? आई के साथ वॉज आता है, क्योंकि यहाँ पास्ट आ गया ना टाइम, तो इसके लिए पास्ट के लिए आई को क्या माना जाता है?
सिंगुलर माना जाता है। और सिंगुलर मानते हुए क्या यूज किया जाता है? वॉज यूज किया जाता है। आई होप ये आपको समझ में आया होगा। तो देख लो ये लिखा हुआ है, एक बार वापस देख लीजिए। इज के साथ ही, शी, इट और नेम जो सब्जेक्ट होंगे उनके साथ इज आएगा, और आर और एम, एम फिक्स है आई के साथ आएगा, वी यू दे के साथ क्या आ जाएगा? आर आ जाएगा। ओके, ये एक बेसिक सा नॉलेज था। नाउ वी मूव फॉरवर्ड। अब हम बात करते हैं, कुछ एक्शन देखेंगे अपन, कुछ IDIOMATIC EXPRESSIONS देखेंगे, कुछ फ्रेजेस देखेंगे, कोटेशंस देखेंगे और उनके थ्रू अपन सेंटेंस बनाने की कोशिश करेंगे और उनको बोलने की कोशिश करेंगे, उनका प्रोनाउंसिएशन करेंगे कि कैसे होता है। IS/ARE/AM से अपन सेंटेंस बनाएंगे। कुछ वर्ब्स देख लेते हैं, कुछ एक्शन देख लेते हैं। कुछ एक्शन लिखी हुई है, देखो, listen to radio, radio words पे विशेष ध्यान दें जो मैं बोल रहा हूँ, प्रोनाउंस जो मैं जिस प्रकार से प्रोनाउंस कर रहा हूँ उस हिसाब से देखते रहिए। हम सेंटेंस बनाएंगे, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले इस फ्रेज को देखिए, लिसन टू रेडियो, ठीक है। Listen is the verb, listen is the action, right, and radio is an object, एक वस्तु है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। टू, टू एक प्रीपोजिशन है, ध्यान से देखिएगा। लिसन टू रेडियो ये तीन से बना है, तीन अलग-अलग वर्ड से बना है। Listen to radio, listen is a verb और action, to is a preposition and radio is a object. तो यहाँ अपन इसको सेंटेंस में रखने की कोशिश करते हैं। मैं कह रहा हूँ राहुल रेडियो सुन रहा है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, राहुल रेडियो सुन रहा है, इसमें मैं हिंदी में लिख देता हूँ, राहुल रेडियो सुन रहा है। ध्यान से देखिएगा, राहुल रेडियो सुन रहा है, ये जो मैंने लिखा है इसमें राहुल क्या है? इसमें Rahul is no action. Rahul क्या है? राहुल नो एक्शन है ना, करेक्ट।
और राहुल ने नो एक्शन हो गया। उसके बाद में रेडियो, रेडियो भी एक नो एक्शन है, ठीक है। सुन रहा है, सुनना, सुनना ये एक्शन है। और अब इसी से अपन सेंटेंस बनाने की कोशिश करते हैं। एकदम सिंपल सेंटेंस की बात करूंगा मैं। मैंने लिखा है, मैंने आपको बताया है, एकदम स्टार्टिंग में बताया था कि सेंटेंस अपन एक नॉर्मल सेंटेंस बनाएंगे, उसमें तीन चीज़ें आएगी, सब्जेक्ट, टाइम वर्ड और एक्शन। अब काम करने वाला राहुल रेडियो सुन रहा है, रेडियो सुनने का काम कौन कर रहा है? राहुल कर रहा है। Then Rahul will be a subject, और सब्जेक्ट है, नो एक्शन ही होता है। ये यहाँ सबसे पहले लिख देंगे अपन राहुल, ठीक है। उसके बाद में टाइम वर्ड। अब राहुल किस प्रकार का सब्जेक्ट है? राहुल एक ही है, सिंगुलर है, और सिंगुलर के लिए मैंने IS/ARE/AM, अभी हम IS/ARE/AM की बात कर रहे हैं केवल, तो सिंगुलर के लिए जो IS/ARE/AM है इसमें से क्या आएगा? इज आ जाएगा, करेक्ट। उसके बाद में तो ये इज क्या लिखा है मैंने? टाइम वर्ड लिखा है, सब्जेक्ट आ गया टाइम वर्ड। अब बारी आती है एक्शन की। अब एक्शन मैंने माना है सुनना, सुनना वो भी रेडियो, तो लिसन, ठीक है। लिसन के बाद में टू प्रीपोजिशन आ गया और रेडियो, ठीक है। सेंटेंस क्या हो गया? राहुल इज लिसन। गलत नहीं है क्या ये? है भाई? देखो IS/ARE/AM जो ये टाइम वर्ड्स हैं, इन टाइम वर्ड्स के बाद में अगर अपन एक्शन लिख रहे हैं तो एक्शन की एक निश्चित फॉर्म होती है, वही इसके बाद में काम में ली जाएगी। नोट कर लीजिएगा, वो क्या होगा? V first plus I N G. तो इसका मतलब हुआ कि केवल लिसन से काम नहीं चलेगा, इसके बाद में अपने को क्या जोड़ना पड़ेगा? I N G जोड़ना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा भाई, सब्जेक्ट लिख दिया आपने राहुल, टाइम वर्ड लगा लिया राहुल के साथ में इज, उसके बाद में एक्शन लिखोगे ना तो एक्शन की अलग-अलग फॉर्म होती है और टाइम वर्ड के अकॉर्डिंग वो यूज की जाती है। अब अपना time word IS/ARE/AM है, IS/ARE/AM के बाद में जब एक्शन की फॉर्म आती है तो वो कौन सी फॉर्म आती है? I N G form. मैंने एकदम स्टार्टिंग में बताया था इसका एक्सेप्शन होता है पैसिव वॉइस। पैसिव वॉइस में IS/ARE/AM के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म काम में ली जाती है। But we are not talking about passive form, we are just talking about active form. Rahul is listening to radio.
Is it correct? एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, लिसन जो वर्ब है इसके बाद में अपन अगर कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन यूज़ करना चाहते हैं तो अपने को उसके बीच में प्रीपोजिशन कौन सा काम में लेना पड़ेगा, टू। बहुत लोग गलती से किसी को कहते हैं, किसी को कहते हैं मेरी बात सुनो, ठीक है, कई लोग कहते हैं मेरी बात सुनो, तो उसको अंग्रेजी में बोलते हैं लिसन मी। ये बहुत बड़ी गलती कर देते हैं। लिसन मी नहीं होता, ये होता है listen to me, listen to me. ऐसे ही लिसन टू रेडियो, तो Rahul is listening to radio. I hope आपको ये समझ में आया होगा। ये सेंटेंस फ्रेम हुआ। अब आपको मैं यहाँ पे दस बार नहीं बोलूँगा, बट जब आप इसको पढ़ रहे होंगे तब आपको इसको कम से कम दस बार उसको स्पीक करना है, इसको दस बार बोलना है, ताकि क्या है कि ये चीज़ आपके ज़बान पर चढ़ जाए, है ना। फ्लुएंसी आने, आने के लिए अपनी जो ये टंग है इसका फ्लेक्सिबल होना बहुत ज़रूरी है। जब तक फ्लेक्सिबल नहीं होगी तब तक कुछ नहीं होगा। तो इसको आपको बार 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 पढ़ना है। Rahul is listening to radio, Rahul is listening to radio. और आप दस बार पढ़ने के लिए इसके सब्जेक्ट आप चेंज करते जाइए। आप he is listening to radio, she is listening to radio, it is listening to radio, Rahul is listening to radio, Sita is listening to radio, we are listening to radio, you are listening to radio, they are listening to radio, I am listening to radio. You, you should use all the subjects and all the time words. जो जो यहाँ पे लिखे हुए टाइम वर्ड हैं और जो जो यहाँ पे लिखे हुए सब्जेक्ट्स हैं, उन सब्जेक्ट्स के साथ उन टाइम वर्ड्स को यूज करते हुए एक एक सिंगल सिंगल आपको जो ये मैंने एक्शन लिखी है, जैसे अभी अभी मैंने आपको पहली एक्शन पढ़ाई है, कौन सी है पहली एक्शन, वो है लिसन टू रेडियो। तो आपको इस लिसन टू रेडियो को इसके हर सब्जेक्ट जो मैंने ऊपर लिखे हैं, इन हर सब्जेक्ट के साथ आपको सेंटेंस बनाना है, जो जो उनके साथ टाइम वर्ड लागू होती है उनको यूज़ करते हुए। मैं एक बार फिर से एक बार इसको बोल देता हूँ, सुना देता हूँ आप लोगों को। He is listening to radio, she is listening to radio, it is listening to radio, Rahul is listening to radio, Sita is listening to radio, Meera is listening to radio, we are listening to radio, you are listening to radio, they are listening to radio, I am listening to radio. तो ध्यान दीजिएगा, जो जो मैंने जिस जिस प्रकार मैंने सब्जेक्ट्स चेंज किए हैं उनके अकॉर्डिंग ही मैंने टाइम वर्ड भी चेंज की है। आप लोगों को भी यही ध्यान रखना है। ओके, अब अपन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। जो अगली अपने पास जो फ्रेजल एक्सप्रेशन है जो वर्ब के साथ मिलके बनी है, अगली जो अपने को मिल रही है वो है sleep like a log. Sleep like a log. देखो ये लकड़ी का गट्ठा है, ये पड़ा है लकड़ी का गट्ठा पड़ा है, एक बहुत बड़ा लकड़ी का गट्ठा, तना होता है ना, तने का जो गट्ठा होता है वो पड़ा है। अब देखो कई बार इंसान सो रहा होता है तो वो भी बिल्कुल ऐसे ही सो रहा होता है जैसे कि कैसे पड़ा हो कोई, क्या पड़ा हो, लट्ठा पड़ा हो जैसे कोई, ऐसे आराम से ऐसे कोई आदमी सो रहा होता है। इस प्रकार सो रहा होता है कि लट्ठा और ये आदमी एक जैसे ही लग रहे हो, राइट। अब इस प्रकार सोने का मतलब हुआ कि आदमी एकदम केयरलेसली सो रहा है। कैसे सो रहा है वो? केयरलेसली सो रहा है, उसको कोई परवाह ही नहीं है कि क्या हो रहा है उसके आसपास की दुनिया में। जिस प्रकार एक वो इस प्रकार सो रहा है जैसे क्या पड़ा हो, एक लट्टा पड़ा हो। और इसको हिंदी भाषा में, मुहावरेदार भाषा में इसको कहा जाता है कि जैसे घोड़े बेचकर सोना। तो याद रखिएगा गाइज, ये मुहावरेदार प्रयोग है, IDIOMATIC EXPRESSION है ये, sleep like a log. Sleep like a log का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है घोड़े बेचकर सोना। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। और अब हम इससे अपना सेंटेंस बनाते हैं। अपने पास फिर वही बात है, सेम बात है, अपने पास इतने सारे सब्जेक्ट हैं, यही अपने पास टाइम वर्ड्स हैं, इनके साथ में अपने को एक सेंटेंस फ्रेम करना है। जैसे मैं कहता हूँ, मेरा दोस्त घोड़े बेच के सो रहा है। मेरा दोस्त घोड़ा घोड़े बेचकर सो रहा है। इसका मतलब ये थोड़े कि उसने, उसके पास पांच घोड़े थे, वो घोड़े बेचे और उन घोड़ों को बेचकर सो गया। घोड़े बेचकर सोने का मतलब क्या हुआ? केयरलेसली सो रहा है। और अंग्रेजी में उसको बोलते हैं स्लीप लाइक अ लॉग। तो मेरा दोस्त, सबसे पहले सब्जेक्ट मेरा दोस्त हुआ, जो कि क्या है, एक नॉन एक्शन है, नो एक्शन है। तो सबसे पहले अपन ने लिख दिया, सब्जेक्ट के लिए अपन ने लिख दिया माई friend, my friend. अब my friend के बाद में अपने को यूज़ करना है टाइम वर्ड। My friend में एक ही दोस्त की बात कर रहा हूँ, सिंगुलर है तो इज़ लगेगा, my friend is. अब इसके बाद में आ जाती है एक्शन। एक्शन तो मेन क्या है, सोना, लाइक ए लॉग, ये तो कंपैरिजन है, ठीक है। स्लीप, ये लिख दिया मैंने स्लीप। अब आपको पता होना चाहिए कि इसके बाद में एक्शन आती है एक्टिव वॉइस के अंदर तो आईएनजी फॉर्म में आती है। इसके बाद में एक्शन आएगी तो कौन से फॉर्म में आएगी, आईएनजी में। एक्सेप्शन कौन सा है, passive voice. My friend is sleeping, कैसे सो रहा है, ये तो हुआ कि मेरा दोस्त सो रहा है, किस प्रकार सो रहा है, लाइक अ लॉग, ये डॉग नहीं है, लॉग है ना, like a log. My friend is sleeping like a log, my friend is sleeping like a log. My friend हो गया इसमें एक्शन, एक्शन सब्जेक्ट का ना, इज हो गया time word, sleeping like a log ये इडियोमेटिक एक वर्ब हो गई अपने लिए, स्लीपिंग लाइक ए लॉग, ये क्या बन गया, एक्शन बन गया, सॉरी ये नो एक्शन था, ये एक्शन बन गया, वर्ब हो गई, इडियोमेटिक वर्ब हो गई, घोड़े बेचकर सोना। तो अब आपको इसको प्रैक्टिस करनी है। वह घोड़े बेच के सो रहा है, he is sleeping like a log. वह घोड़े बेच के सो रही है, she is sleeping like a log. It घोड़े बेच के सो रहा है, it is sleeping like a log. Ram घोड़े बेच के सो रहा है, Ram is sleeping like a log. मेरा दोस्त घोड़े बेच के सो रहा है, my friend is sleeping like a log. तुम घोड़े बेच के सो रहे हो, you are sleeping like a log. हम घोड़े बेच के सो रहे हैं, we are sleeping like a log. वे घोड़े बेच के सो रहे हैं, they are sleeping like a log. और मैं घोड़े बेच के सो रहा हूँ, I am sleeping like a log. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो अपने पास एक्शन है वो अपने पास है हम सॉन्ग। देखो मधुमक्खियाँ, जो भी मक्खियाँ जो भिन भिनाती है उसको हम बोलते हैं, ठीक है। या कई बार जो पक्षी गुनगुनाते हैं उनको भी हम बोलते हैं। गुनगुनाती हुई चिड़िया, गुनगुनाता हुआ पक्षी, हमिंग बर्ड। क्या होता है? हमिंग बर्ड। हम सॉन्ग, जब हम के आगे सॉन्ग लगा दिया जाता है तो वो बन जाता है गुनगुनाना, ठीक है। देखो गाया भी जाता है गाना, वो तो हो जाता है सिंग सॉन्ग, करेक्ट। और गुनगुनाना अगर होता है तो वो होता है हम सॉन्ग, गाने गुनगुनाना, मन में गाना, वो गुनगुनाना हो गया। चलते हैं हम अब अपनी जो अपने पास जो टाइम वर्ड्स हैं उनके पास चलते हैं। देखिए अपने पास टाइम वर्ड, अपन एक सेंटेंस फ्रेम करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले तो बात करते हैं सेंटेंस की। मैं गान मैं गाने गुनगुना रहा हूँ, सेंटेंस ये है भाई। तो मैं के लिए आप क्या यूज़ करोगे? आई यूज़ करोगे। बनाओ आई से सेंटेंस। आई के साथ कौन सा टाइम वर्ड यूज़ करना है? सब्जेक्ट तो हो गया आई। अब टाइम वर्ड की बात है तो आई के साथ टाइम वर्ड कौन सा आता है? एम आता है, तो I am, ठीक है। उसके बाद में आ जाती है अपने पास एक्शन। एक्शन क्या है? गुनगुनाना। गुनगुनाने को क्या कहते हैं? हम कहते हैं। और एक्शन की यहाँ पे कौन सी फॉर्म यूज़ करनी है? I N G form. जैसे ही हम I N G use करेंगे तो ये एम हो जाएगा डबल, ये बन जाएगा humming. I am humming songs, I am humming songs, मैं गाने गुनगुना रहा हूँ। ठीक, बन गया। आप इसको दूसरे सब्जेक्ट्स, दूसरे नॉन एक्शंस के साथ भी यूज कर सकते हैं। कैसे? वह गाने गुनगुना रहा है, अगर आपको वह गाने गुनगुना रहा हो लिखना हो तो आप बोलोगे ही इज़. वह गाने गुनगुना रही है तो she is. It की बात आएगी तो इट इज़, ठीक है। राहुल की बात आएगी तो राहुल। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। सेंटेंस कैसे बनेंगे? सेंटेंस बनेंगे he is humming songs, she is humming songs, it is humming songs, Rahul is humming songs, we are humming songs, you are humming songs, they are humming songs, I am humming songs. Correct? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए अपन नेक्स्ट जो अपनी वर्ब है, एक्शन है, उसके पास चलते हैं। रिसाइट। रिसाइट का मतलब होता है कोई चीज़ चैंट करना, ठीक है। रिसाइट का मतलब होता है दोहराना, पाठ करना। रिसाइट का अर्थ क्या होता है? पाठ करना। अपन कई बार बच्चों को कहते हैं कि भाई छोटे क्लासेस में होता है, छोटे बच्चों को कहते हैं चल भाई किताब पढ़ यहाँ से लेके यहाँ तक, तो बच्चा क्या करता है? वो रिसाइट करता है, ठीक है। जैसे हम घर पे हैं, अपने बड़े बुजुर्ग हैं, कोई ग्रंथ पढ़ते हैं, गीता पढ़ते हैं, रामायण पढ़ते हैं, रामचरितमानस पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, जैसे ये है, तो इनमें हमेशा अपन को उस ग्रंथ के पहले क्या लगाना है, अपने को वर्ब यूज करनी है रिसाइट, और उस ग्रंथ के नाम और उस एक्शन रिसाइट के बीच में अपने को आर्टिकल THE use करना है। कैसे, ज़रा देखिए, अपन सेंटेंस बनाते हैं। मैं कह रहा हूँ मेरी दादी गीता का पाठ कर रही है, मेरी दादी गीता का पाठ कर रही है। ये रही मेरी दादी गीता का पाठ कर रही है। ये सेंटेंस है। मेरी दादी, क्या हुआ? एक्शन है या नो एक्शन है? नो एक्शन है, सब्जेक्ट है ना, व्यक्ति आ गया ना, काम थोड़े इसमें, मेरी दादी में कोई काम थोड़े। माई ग्रैनी, शॉर्ट में लिख रहा हूँ, वैसे ग्रैंड मदर कहते हैं, ग्रैनी भी बोलते हैं शॉर्ट में। माई ग्रैनी सिंगुलर है, कौन सा टाइम वर्ड आएगा? इज आएगा। माई ग्रैनी इज, ठीक है। अब बात आती है किसका पाठ कर रही है? गीता का पाठ कर रही है, तो एक्शन आता है ना इसके बाद में, तो नो एक्शन आ गया, सब्जेक्ट, टाइम वर्ड आ गया, उसके बाद में क्या आएगी? एक्शन आएगी। एक्शन क्या है? रिसाइट। कौन सी फॉर्म यूज करनी है? आईएनजी फॉर्म यूज करनी है। ये बन गया reciting. My granny is reciting, किसका पाठ कर रही है? गीता का। तो गीता के पहले अपन यूज करेंगे THE और लिख देंगे Gita. My granny is reciting the Gita, मेरी दादी है वो गीता का पाठ कर रही है। Is it correct? I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं अपन। ये जो एक्शंस अपने को दे रखी है उन एक्शंस के आधार पर अपन इसी सेंटेंस को बनाते हैं। वह गीता का पाठ कर रही है, क्या लिखोगे भाई? वह गीता का पाठ कर रही है, तो she is reciting the Gita. वह गीता का पाठ कर रहा है, he is reciting the Gita. यह गीता का पाठ कर रहा है, it is reciting the Gita. Ram Gita का पाठ कर रहा है, Ram is reciting the Gita. Sita Gita का पाठ कर रही है, Sita is reciting the Gita. Correct. हम गीता का पाठ कर रहे हैं, we are reciting the Gita. तुम गीता का पाठ कर रहे हो, you are reciting the Gita. वे गीता का पाठ कर रहे हैं, they are reciting the Gita. और मैं गीता का पाठ कर रहा हूँ, I am reciting the Gita. ठीक है भाई, ये आ जाती है अपने को बात समझ में। नेक्स्ट चलते हैं, अपनी नेक्स्ट जो VOCAB है उसके पास चलते हैं। लर्न पामिस्ट्री। पामिस्ट्री जानते हो? नहीं जानते। भद्दा सा हाथ बना रहा हूं मैं, ये मैंने एक भद्दी सी हथेली बनाई है कुछ इस प्रकार की। इसमें ये जो लाइनें होती है, ये जो लाइनें होती है, इन लाइनों का जो ज्ञान होता है, मतलब हस्तरेखा का जो ज्ञान होता है, उसको बोलते हैं पाम, पाम यानी हथेली, रेखाएं तो हथेली में ही होती। पामिस्ट्री, पामिस्ट्री, पामिस्ट्री क्या होता है? हस्तरेखा ज्ञान। और इस पामिस्ट्री को सीखना मतलब लर्न, लर्न पामिस्ट्री। क्या हो गया? लर्न पामिस्ट्री, हस्तरेखा का ज्ञान सीखना। ठीक है, अब सेंटेंस बनाते हैं। ठीक है भाई, वह हस्तरेखा ज्ञान सीख रहा है, ही इज़ लर्निंग पामिस्ट्री। वह हस्तरेखा ज्ञान सीख रही है, she is learning palmistry. It हस्तरेखा ज्ञान सीख रहा है, it is learning palmistry. Rahul हस्तरेखा ज्ञान सीख रहा है, राहुल इज़ लर्निंग पामिस्ट्री। हम हस्तरेखा ज्ञान सीख रहे हैं, वी आर लर्निंग पामिस्ट्री। तुम हस्तरेखा ज्ञान सीख रहे हो, यू आर लर्निंग पामिस्ट्री। वे गीता, वे हस्तरेखा ज्ञान सीख रहे हैं, दे आर लर्निंग पामिस्ट्री। गीता हस्तरेखा का ज्ञान सीख रही है, गीता इज लर्निंग पामिस्ट्री। और मैं हस्तरेखा का ज्ञान सीख रहा हूँ, I am learning, what am I learning? Palmistry. Is it correct? ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ऐसे ही और वोकैब हैं जिनसे अपने को सेंटेंस बनाना है, ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं खींचते हुए अपन बाकी के भी देख लेते हैं। हट करना, जिद करना, नखरे करना, make fuss, make fuss, F U double S, make fuss. ठीक है, और अंधाधुंध गाड़ी चलाना, खतरनाक तरीके से गाड़ी चलाना, drive rash, drive rash, drive rash. ठीक है, आई एम ड्राइविंग रैश मतलब मैं कैसे गाड़ी चला रहा हूँ, अंधाधुंध गाड़ी चला रहा हूँ। एक कहावत सीख लीजिएगा, गलती इंसान से होती है, गलती इंसान से होती है। चलिए यहाँ बताता हूँ आपको, टू एर इज ह्यूमन, गलती इंसान से होती है। To forgive is divine, to err is human, गलती इंसान से होती है। टू फॉरगिव इज डिवाइन, लेकिन माफ़ कौन करता है, माफ़ी देने वाला कौन है? भगवान है। डिवाइन क्या होता है भाई? डिवाइन होता है कोई भी देव, देवीय शक्ति, कोई भी देवीय ताकत, देवीय शक्ति जिसे अपन मानते हैं भगवान को। To err, err, err is a verb, Err is a verb, कौन सी वर्ब है भाई? ई डबल आर, एर, गलती होना, ठीक है। लेकिन गलती करना उसको क्या कहते हैं? कमिट मिस्टेक या मेक मिस्टेक। इन दोनों का अर्थ क्या होता है? गलती करना, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि गलती इंसान से होती है, टू एर इज़ ह्यूमन, गलती इंसान से होती है, टू एर इज़ ह्यूमन, ठीक है। इस चीज़ को भाई अपनी नोटबुक में लिख लें आप, जो भी पढ़ रहे हैं इसको इस वीडियो के थ्रू सीख रहे हैं वो लोग इस चीज़ को अपने बुक में लिख लो, इसे लिख लो, उसको कहते हैं जॉट इट डाउन। क्या कहते हैं? जॉट इट डाउन या फिर नोट डाउन। किसी भी चीज़ को लिख लो। जैसे मैंने आपको कहा गलती इंसान से होती है, टू एर इज़ ह्यूमन, ये जो इडियम है इसको लिख ले भाई, तो इसे लिख लो, तो jot it down. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, कुछ और अपने पास आ, सीखने लायक चीज़ें हैं जो मैं इस टॉपिक में आपके लिए लेके आया हूँ। A nod is enough to wise, समझदार को इशारा काफ़ी। टू वाइज, वाइज यानी बुद्धिमान, समझदार, एनफ पर्याप्त है, नोड, नोड यानी सिर हिलाना, सिर हिलाकर अपन कई बार इशारा करते हैं, तो जो समझदार होता है उसके लिए एक सिर हिलाने का जो इशारा होता है वही काफ़ी होता है। इसके अलावा ये तो हो गया कि समझदार को इशारा ही काफ़ी होता है। कुछ ऐसे बेशर्म होते हैं, कुछ ऐसे मूर्ख होते हैं जो इशारों से तो क्या उसको बता देते हैं तो भी नहीं समझते। ऐसे लोग बातों से नहीं समझते, ऐसे लोग लातों से समझते हैं। तो इसी से हमारी लोकल लैंग्वेज में, हमारी भाषा में एक हिंदी इडियम आती है, वो है लातों के भूत बातों से नहीं मानते। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। जैसे समझदार का काम नोड से चलता है, वैसे जो समझदार नहीं होते हैं उनका काम रोड से चलता है। उनका काम किससे चलता है? रोड से चलता है। जैसे कि आप देखते हो ये जो लोडिंग वाली गाड़ियाँ चलती है, माल वाली गाड़ियाँ चलती है, बड़े-बड़े ट्रक चलते हैं, उनके ट्रक ड्राइवर वगैरह के पास में उनके पास क्या होती है? रोड होती है। वो रोड क्यों रखते हैं? क्योंकि उनका पाला ऐसे ऐसे लोगों से पड़ता है जो बातों से नहीं मानते, और ऐसे लोग क्योंकि बातों से नहीं मानते तो ऐसे लोग लातों से मानते हैं। लेकिन अंग्रेजी में जब इसका ट्रांसलेशन आता है तो ना लात की मीनिंग आती है ना भूत की मीनिंग आती है। A lord, Rod is logic of fools. मूर्ख होते हैं उनका लॉजिक क्या है? रॉड ही है। वो किससे मानेंगे? रॉड से ही मानेंगे, अन्यथा नहीं मानेंगे। वो लातों के भूत बातों से नहीं मानते, तो उनको लातें चाहिए होती है तो रोड दिखाओ उनको। Rod is logic of fools. ठीक है भाई, अब मैंने आपको इतनी सारी चीज़ें बताई, इन चीज़ों में से आप लिखना कुछ भूल गए तो वीडियो को आप बैक करके रिवर्स करके देख सकते हो, आप इसको पीछे मिल जाएगा। आप लिखना भूल गए, आप लिखना भूल गए तो आप मुझे कहोगे सर हम लिखना भूल गए, तो आप कैसे कहोगे अंग्रेजी में, कैसे कहोगे? It was slip of my pen. ये जो सर आपने बातें बताई ये तो मैं लिखना भूल गया, कैसे बोलोगे? It was slip of my pen, मेरा पेन फिसल गया इसलिए मैं लिख नहीं पाया, मैं लिखना भूल गया। ऐसे ही मैं पढ़ाता हूँ, पढ़ाते पढ़ाते कोई चीज़ मेरे दिमाग से निकल गई तो मैं कहूँगा it was slip of my mind, मेरे दिमाग से खिसक गई, मेरे दिमाग से निकल गई, it was slip of my mind. कोई चीज़ मैं बताना ही भूल गया तो it was slip of my tongue. Slip of tongue को दो तरीके से काम में लेते हैं। कोई चीज़ आप बताना भूल जाते हो तो उसके लिए भी आप स्लिप ऑफ टंग काम में लेते हो, it was slip of my tongue. कोई चीज़ आप बताना भूल गए, आप कहना भूल गए, उसके लिए भी काम में लेते हो। इसके अलावा आप इसको दूसरे तरीके से भी काम में लेते हो। कई बार क्या होता है, ऐसी बात जो कहनी नहीं होती है वो भी अपन उगल देते हैं, अपने मुंह से निकल जाती है, मेरे मुंह से निकल गई, है ना, it was slip of my tongue, मेरी जीभ फिसल गई, it was slip of my tongue. ये याद रखिएगा, बहुत ही काम की चीज़ें हैं। अब कुछ चीज़ें SPOKEN ENGLISH की बात कर रहे हैं तो कुछ चीज़ें मैं और बता देना आपको ज़रूरी समझता हूँ। जैसे मैं पढ़ाना स्टार्ट करता हूँ, सपोज मैं पढ़ाना स्टार्ट करता हूँ तो मैं आपसे पूछता हूँ कि बच्चों शुरू करें, मैं कहूँगा शैल वी स्टार्ट. मैं क्या कहूँगा? शैल वी स्टार्ट. पढ़ाना शुरू करें, क्या कहूँगा? Shall we start. Is it correct? मैं कहूँगा शैल वी स्टार्ट, क्या हम शुरू करें? शैल वी स्टार्ट. क्या हम श्री गणेश करें? किसी चीज़ का श्री गणेश करना तो shall we set the ball rolling. किसी चीज़ का श्री गणेश करना उसको कहते हैं सेट THE बॉल रोलिंग।
Set the ball rolling, इसका मतलब होता है श्री गणेश करना। शैल वी स्टार्ट, क्या हम शुरू करें? Shall we set the ball rolling, क्या हम श्री गणेश करें? ये तो मैं आपसे कहूँगा जब शुरू करना हो। आप कहोगे यस सर। यस और सर के बीच में ये कोमा आती है, याद रखिएगा, ठीक है। आप कहोगे यस सर और मैं, या आप यस सर के बजाय और क्या कह सकते हो, here we go sir, here we go, चलो हम शुरू करते हैं। समझ में आ गई आपको ये बात? तो देखो, जब किसी को कहे कि क्या हम शुरू करें, शैल वी स्टार्ट, जब उत्तर हो हाँ तब आपको कहना है हियर वी गो, ठीक है। मैं कहूँगा आप कितने अच्छे हो तो मैं आपको कहूँगा सो नाइस ऑफ यू, और जब मैं कहूँगा सो नाइस ऑफ यू तो आप कहोगे इट्स माय प्लेजर। देखो ये बोलचाल के लाइंस हैं जो अपने को समझनी होती है, इनको याद नहीं करना, इनको रटना नहीं है, इनको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में यूज करना है। जब भी आप किसी से बात करो तो आप उसको कहते हो हेलो, हाय या good morning, good evening, good afternoon, ऐसे आप उसको विश करते हो, तब आप उसको कहते हो, वो कहता है, आप उसको पूछते हैं हाउ आर यू, सामने वाला अपने को कहता है कि आई एम फाइन। अब वो अपने को कहेगा आई एम फाइन, साथ में वो और क्या कहेगा, सो नाइस ऑफ यू, वो ये भी कहेगा अपने को। जब हम उसको कहेंगे या अपने से पूछ ले कोई, कि अपने से कोई पूछे कि भाई आप कैसे हो, तो आप कहोगे आई एम फाइन। लेकिन आई एम फाइन बताने से अपना जो मैनर्स वाली बात नहीं आती उसमें। अपने मैनर्स कब शो होंगे, अच्छे मैनर्स, गुड मैनर्स कब होंगे, जब हम कहेंगे उसको थैंक यू या so so nice of you, आप कितने अच्छे हो जो आपने मेरे बारे में पूछा कि तुम कैसे हो, सो नाइस ऑफ यू या थैंक यू, तो सामने वाला बंदा अपने को कहेगा, क्या कहेगा, इट्स माई प्लेजर, ठीक है। अब कई बार क्या होता है कि मैं जो बातें बताता हूँ वो समझ में नहीं आती है, तो बच्चे कहते हैं सर ये बात तो कुछ जमी नहीं, ये तो कुछ मैच ना हुआ, ये तो जमी नहीं। तो आप कहोगे द कैप डजेंट फिट। कोई बात जमी नहीं तो उसके लिए कहते हैं कैप डजेंट फिट। छोटी क्लासेस में होते थे अपन, जब पढ़ते थे तो अपन पेन के लिए लड़ते थे। कई बार क्या होता था कि पेन और उसकी कैप को हम अलग-अलग कर देते थे, ठीक है।
कई बार हम अलग अलग कर देते थे, फिर अपने को कैप मिलती नहीं थी, किसी दूसरे पेन की कैप मिलती थी और दूसरे पेन की कैप तो उस पर कैसे जमेगी, कैसे बैठेगी? तो आप क्या कहोगे, THE cap doesn't fit, ये कैप तो जमी नहीं। कैप निकालने को कहते हैं अनकैप करना, तो उसको अनकैप बोलते हैं, है ना। और कैप लगाने को कहते हैं फिट THE cap या फिक्स THE cap. और कैप जम जाती है तो THE cap fit fits, और अगर कैप नहीं जमती है तो आप कहोगे THE cap doesn't fit. I hope आपको आज की जो मैंने ये क्लास ली है, आज का जो मैंने आपको ये पढ़ाया है, एक बार अपने इसको रिवाइज कर लेते हैं। इंग्लिश में दो चीज़ें हैं, एक एक्शन है, दूसरी नो एक्शन है। अपन SPOKEN ENGLISH में इन्हीं दो चीज़ों का अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। एक्शन में वर्ब आ जाती है, नो एक्शन में अदर देन वर्ब आती है, और टाइम वर्ड भी एक तरीके से पार्ट वर्ब का ही है, लेकिन अपन इसको अलग से लेते हैं। तो सेंटेंस बन जाएगा no action time word action. ठीक है, सब्जेक्ट अपने पास किस किस तरह के होते हैं? सब्जेक्ट होते हैं अपने पास he she it name we you they और आई। ही शी it name के साथ आपको इज यूज़ करना है, वी यू दे के साथ आपको आर यूज़ करना है, और आई के साथ आपको क्या यूज़ करना है, फिक्स है ये एम यूज़ करना है। ये अपने सब्जेक्ट हैं। अब इसके अलावा मैंने कुछ फ्रेजेस भी आपको लिखाई, कुछ IDIOMATIC EXPRESSIONS भी बताई, कुछ क्वाटेशंस भी मैंने आपको बताए। तो आप इन चीज़ों को याद करें। केवल इनको VOCAB को तो अपने को पढ़ पढ़ के याद करना है, तीन चार बार अपने सामने VOCAB आएगी। ये ये जो इडियम्स हैं ये जब अपने सामने आएंगे, इनको याद करने का तरीका होता है, मैंने आपको समझाया है। जैसे स्लीप लाइक ए लोग, कोई आदमी ऐसे सो रहा हो कि जैसे उसको देख के कहे ये क्या ठूंठ पड़ा है, ये क्या लट पड़ा है, तो मतलब वो केयरलेसली सो रहा हो, लापरवाही से मतलब घोड़े बेच के सो रहा हो। तो इस प्रकार की ये जो फ्रेजेज है, इडियम्स हैं, ये आपको पढ़नी है। और हर जो मैंने आपको एक्शन बताई है, उस एक्शन से आपको प्रत्येक सेंटेंस के साथ सेंटेंस बना के, प्रत्येक सब्जेक्ट के साथ आपको सेंटेंस बना के इसको रिसाइट करना है, इसका पाठ करना है, इसको दोहराना है, ताकि अपनी ज़बान पे फ्लुएंसी आ जाए। और ये फर्स्ट टॉपिक था आज हमारा स्पोकन के अंदर। तो ये जो मैंने पढ़ाया है इसको आपको ध्यान से समझना है, इसको प्रैक्टिकली पढ़ना है, इसको पढ़ पढ़ के इसकी प्रैक्टिस करना है। अपन किसी के भी साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं, शुरू में नहीं आएगी कोई बात नहीं, शुरू में अपनी ज़बान भी अटकेगी, फ्लुएंसी नहीं पा, आ पाएगी कोई बात नहीं, उसमें कोई शर्माने का कोई इश्यू है नहीं। हम अभी जो इनिशियल फेज़ में हैं, हम अभी बेसिक्स पढ़ रहे हैं, तो इतनी कोई अपने को घबराने वाली बात नहीं। At least we are trying, many people are not trying. आप वो सोचो कि कितनी बड़ी बात है। बहुत सारे लोग तो इसको कोशिश ही नहीं कर रहे, हम कम से कम कोशिश कर रहे हैं, कोशिश में गलतियां होगी बट अल्टीमेटली हम एक अच्छी पोजीशन में पहुंच पाएंगे। ठीक है, तो आज का ये टॉपिक है हम यहीं समाप्त करते हैं। कल हम नए टाइम वर्ड और नई एक्शन के साथ हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप जुड़े रहे हमारे इस चैनल से, the brilliant academy unique education से। इसको लाइक कीजिएगा, इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर भी कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए।